हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों को मैं Iconic techno का नया एपिसोड वीडियो में स्वागत करता हूं। मैं हूं आइकॉनिक और आज हम लोग बात करने वाले हैं कंप्यूटर का मेमोरी जो होता है उनमें दो पार्ट के बारे में, मतलब दो टॉपिक के ऊपर, एक है Cache Memory और दूसरा है Flash Memory. तो अगर आप लोग इन सभी चीज़ों को जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। Episode number five powered by Iconic Techno. Cache memory और Flash Memory के बारे में डिटेल में जानने से पहले मैं बता देना चाहता हूं कि मेरे इस चैनल में आप लोग कंप्यूटर का जो प्रोसेसर है, रैम, रोम है, इन सभी के ऊपर वीडियो पा जाएंगे। नीचे प्लेलिस्ट दिया गया है जो कि जहां पे आप हर एपिसोड का वीडियो आप लोग पा जाएंगे। तो आइए आप जानते हैं पहले Cache Memory के बारे में। Cache Memory को अगर आप लोगों ने मेरा प्रोसेसर वाला वीडियो देख लिया है जहां पे मैंने प्रोसेसर का जो क्रैश में Cache Memory है उनके बारे में बता चुका हूं, तो आप लोग समझ चुके हैं कि Cache Memory आखिरकार क्या होता है। लेकिन अगर आप लोगों ने नहीं देखा है, नीचे प्लेलिस्ट में आप लोगों का उसको लिंक मिल जाएगा और आई के बटन पे भी उस वीडियो का लिंक है। तो इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, वहाँ पे मैं प्रोसेसर की Cache Memory के बारे में डिस्कस कर चुका हूँ। तो आइए अब हम लोग मेमोरी के जो Cache Memory है उसको देख लेते हैं। तो दोनों का ही काम सेम ही है, कोई फर्क नहीं है, सिर्फ वो प्रोसेसर के लिए काम करता है और ये मेमोरी मतलब रैम, रोम इन सभी चीज़ों के लिए काम करता है। तो आखिरकार इस Cache Memory का ज़रूरत क्या पड़ गई कि इसको लगाना पड़ा, क्योंकि हमारे जो कंप्यूटर में रैम होता है, हम सभी लोग सोचते हैं कि हमारे जो कंप्यूटर में रैम होता है वो सीपीयू के जो स्पीड होता है, मतलब प्रोसेसर के जो स्पीड होता है उसके इक्वल में काम करता है। लेकिन मेरे दोस्त, ऐसा बहुत कम ही चांस होता है कि आपकी रैम का जो स्पीड है और आपका जो प्रोसेसर का स्पीड है, मतलब सीपीयू का स्पीड, वो दोनों एक हो जाए। दोनों के स्पीड के जो अंतर होता है तो वो बहुत ज़्यादा होता है। तो इसी अंतर को कम करने के लिए हम लोग वहाँ पे Cache Memory का यूज़ करते हैं। तो इस Cache Memory का जो स्पीड होता है वो आपका सीपीयू के जो स्पीड है उससे इक्वल होता है। इस, इसकी वजह से आपका जो सीपीयू है वो बहुत जल्दी रिस्पॉन्स करता है कोई भी फोल्डर या फिर फाइल खोलने के टाइम। तो आखिर इस Cache Memory का एग्जाम्पल क्या लें तो आप लोग जानते ही हैं एसएसडी कार्ड अभी बहुत चल रहा है। तो एसएसडी कार्ड है एक तरह का Cache Memory, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि एसएसडी कार्ड में आप लोग स्टोरेज कर सकते हैं, लेकिन आप लोग बहुत कम ही लोग जानते हैं कि एसएसडी कार्ड अगर आपके कंप्यूटर में रहेगा तो वो आपके कंप्यूटर में जो भी फाइल आप खोलने जाएंगे उसका स्पीड जो है वो बढ़ा देगा। तो ये एक तरह से आप लोगों का Cache Memory की तरह ही काम करता है। सभी एपिसोड का जो लास्ट टॉपिक है वो है Flash Memory आखिरकार क्या होता है। तो Flash Memory के लिए कोई ना समझ वाली बात नहीं है, आप हर दिन इस Flash Memory को यूज करते हैं। वो कैसे? तो आप जो पेन ड्राइव या फिर कोई मेमोरी कार्ड या फिर माइक्रो एसडी कार्ड जो यूज करते हैं वो सभी Flash Memory के अंदर आता है। Flash Memory आखिरकार एक चीज होता है, एक छोटा सा ड्राइव जो कि कंप्यूटर में यूएसबी पोर्ट के माध्यम से इंजेक्ट किया जाता है, या फिर mobile में आप लोग माइक्रो यूएसबी या फिर टाइप सी के माध्यम से आप लोग उस Flash Memory को इंजेक्ट कर सकते हैं, या फिर अगर आप माइक्रो एसडी कार्ड तो वो आप mobile में वहाँ पे तो स्लॉट रहता ही है माइक्रो एसडी कार्ड का, तो वहाँ पे वहाँ से आप लोग उसको ढुका सकते हैं। तो इस Flash Memory को बनाने की आखिरकार ज़रूरत क्यों पड़ी? तो देखिए, हम लोग तो कंप्यूटर में बहुत सारा डाटा सेव करके रखते हैं, कुछ तो हमारे इम्पोर्टेंट भी होते हैं जो कि हम लोगों को दूसरी जगह में मतलब हमारे पास रहना चाहिए, किसी भी वक्त उसका इम्पोर्टेंट आ जाता है, लेकिन वो डाटा तो आपका कंप्यूटर में सेव है तो आप उसको लेके कैसे जाएंगे। तो इसी ज़रूरत को पूरा करने के लिए Flash Memory यूज़ किया मतलब बनाया गया है, जिसमें आप लोग बहुत ज़्यादा डाटा एक साथ सेव कर सकते हैं और उसको एक जगह से दूसरे जगह पे भी ले जा सकते हैं। और ये बहुत ही हल्का होता है, आप लोग जानते ही है पेन ड्राइव का कितना वेट होता है, ये तो आप लोग जानते ही होंगे। और अभी जो Flash Memory आया है वो टू टीबी तक आ गया है, जो कि बहुत ही अच्छा है और आगे भी बहुत ही बढ़ेगा इसका स्टोरेज का साइज। तो I hope आप सभी लोग इस वीडियो में Flash Memory और Cache Memory के बारे में जो बताए हैं वो समझ चुके हैं। अगर समझ चुके हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को subscribe कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि मैं जब भी ऐसा इंपॉर्टेंट वीडियोस लेकर आऊँ तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। और ये बिल्कुल फ्री है। और इसके बाद में हम लोग जो टॉपिक आने वाले हैं वो बास के बारे में है कुछ। तो ये बास मतलब रास्ते में चलने वाली बास नहीं है, ये बास मतलब कंप्यूटर का बास है, जो कि छोटा सा ही टॉपिक है। तो I hope आप सभी लोग इस वीडियो को समझ चुके हैं। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।